हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy Accelerate. तो एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, पाथफाइंडर से लिया हुआ है और इसको सिचुएशन एक्सप्लेन करने के लिए मैंने एनिमेशन भी यूज़ किया हुआ है, जैसा भी आप देख सकते हो। ठीक है, अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, है ना, लेकिन कॉन्सेप्चुअल है। अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो ये इस तरह का अरेंजमेंट है। अब सभी के घर में कैंची आपने देखा होगा, है ना। तो वहाँ पे क्या है, अगर किसी वायर को तो सबसे पहली जो चीज़ ध्यान में रखनी है कि ऐसा नहीं कि भाई हाँ ग्रेविटेशनल सपोज ऐसा रखा हुआ है यूँ, ठीक है, तो जैसे आप इसको किसी सिलेंड्रिकल वायर को कट करने की कोशिश करते हो तो क्लोजेस्ट कितना रख सकते हैं कि वो स्लाइड ना करे। तो जैसे आप इसको, जैसा आप एनिमेशन में अभी आप देख रहे हैं, ठीक है, कि जैसे आप इसको क्रॉस करके प्रेस करने की कोशिश करते हैं, ये आगे स्लाइड करता है। क्यों स्लाइड करता है? क्योंकि जो ड्राइविंग जो फोर्स है वो कहीं ना कहीं से मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स से ज़्यादा हो जा रहा है, लेकिन एक मिनिमम थीटा पे जा करके वो रुक जा रहा है। रुक क्यों जा रहा है? क्योंकि नॉर्मल का जो फॉरवर्ड जो कंपोनेंट है उसको फ्रिक्शनल फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू बैलेंस कर रही है। ठीक है, अभी आप देखिए इसको एक बार, फिर मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ, है ना। तो मेरे ख्याल से आपको ये बात बिल्कुल समझ आ गई। तो अब मैं यहाँ से आपको दिखाता हूँ, है ना। देखिए ये कि भाई ये सिंपल अरेंजमेंट ऐसा, ठीक है। तो अगर आप इस पॉइंट पे देखोगे तो जैसा आपने देखा कि आखिरी पॉइंट पे रुका है, तो जिस भी पॉइंट पे रुका उस टाइम पे आपने कुछ एंगल एज्यूम कर लिया, सपोज थीटा, तो वो गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है वो थीटा एंगल। तो जैसे वो थीटा एंगल हुआ तो आप देखेंगे जो नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स है वो इधर आ रहा होगा और यहाँ से नॉर्मल फोर्स इधर आ रहा होगा, बिल्कुल उसी लाइन पे होगा, है ना। और अगर आधे आधे एंगल की बात करें, if the total angle is theta, तो ये थीटा बाई टू रह जाएगा क्या। अब अगर आप इस पॉइंट पे बात करोगे तो आपको ये दिखेगा कि भाई नॉर्मल इधर आ रहा है सरफेस के perpendicular, but this angle is theta by two. बड़ी आसानी से कह सकते हैं थीटा बाई टू, तो ये भी थीटा बाई टू, ठीक है, ये 90 माइनस थीटा बाई टू, तो ये थीटा बाई टू हो गया। तो if this force is N, तो इसका ये कंपोनेंट कितना हो जाएगा, N sine theta by two. तो बिल्कुल ऐसा ही इस एंड पे भी होगा, तो यहाँ से भी एन, तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स आ रहा है, जो उसको बाहर धकेल रहा है, वो कितना है, two N sine theta by two. अब अगर फ्रिक्शनल फोर्स के मैक्सिमम वैल्यू की बात करें तो आगे स्लाइड कर रहा है तो देखो फ्रिक्शन टेंजेंशियल लगेगा ऐसा, यहां पे भी फ्रिक्शन टेंजेंशियल लगेगा ऐसा, बिल्कुल लिख सकते। तो अगर मैंने फ्रिक्शनल फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू एफ लिख दी तो इसको हम म्यू इंटू एफ लिख सकते, अगर max mu into N maximum frictional force को। अब फ्रिक्शनल फोर्स का कंपोनेंट जो कि उस धकेलने वाले फोर्स को बैलेंस कर रहा होगा वो कितना होगा, तो F का ये कंपोनेंट, F का ये component, it is definitely two F cos theta by two. बस। तो अगर आपने ऐसा लिख दिया तो काम बन गया। ऐसा लिखते ही कि भाई जस्ट वहां पे रुक जाए, so the two N sine theta by two must be equal to two F. Two F को म्यू एन लिख सकते cos theta by two. Two two cancel हो गया, एन एन कैंसिल हो गया, तो म्यू की वैल्यू टेन थीटा बाई टू, मतलब ten into zero point five into theta, that's all. ठीक है, तो मैंने कोशिश की कि एनिमेशन के थ्रू आपको ये समझा दूं, है ना। तो मुझे पूरी उम्मीद है आपने इसको एंजॉय किया होगा, तो आप शेयर लाइक जरूर करिए। और एक important information, Unacademy champions league वापस आ गया है, है ना, जिसमें बहुत सारे प्राइजेस हैं। टोटल अगर प्राइस अमाउंट की बात करें तो वो पाँच करोड़ का है। ठीक है, स्कॉलरशिप टेस्ट है, एप्टीट्यूड के फॉर्मेट पे है, है ना। Group stage tenth, fourteen and twenty first को होना है, फाइनल ट्वेंटी एट्थ को होना है। ग्रुप स्टेज में आप देखेंगे एक घंटे का है, पच्चीस question will be there. Final में सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस होंगे, तीन घंटे का होगा, है ना। तो अनअकैडमी चैंपियंस लीग फटाफट आप उसको जरूर एनरोलमेंट ले लें। आप ये स्कैन करिए तो आप एकदम से उसी पेज पे लैंड करते हैं जो एनरोलमेंट जहाँ से मिल जाए, एंड हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप भी है। ठीक है, तो चलिए फिर आपसे वापस मुलाकात होती है। All the very best and चलिए फिर, है ना, ओके।